हेलो जी, नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। ते हुण आज जिस वीडियो च Reaction करांगे उसदे बारे बहुत सारे हजारों करोड़ों लोग सोचते हैं, समझ रहे हो, मतलब कि thousands of crores of people think that why Punjabis, why Sikh community is so rich, healthy, wealthy, successful, stress free. Punjabi community इतनी ज़्यादा पैसे वाली कैसे है, सब सोचते हैं इस बारे में। और ये एक थॉट मेरे दिमाग में भी आता था कि यार मैंने I have never seen a Sardar beggar, I have never seen that. अब ये क्यों है इस Video को देखने के बाद में पता चलेगा। बहुत you know छह रीजंस बताए अपने को वीर जी ने। और ना नीचे इनका जो चैनल है उसका जो ओरिजिनल लिंक है Video का वो मैंने डाल दिया है, तो एक बार उनके चैनल पर जाकर के थोड़ा प्यार ज़रूर बरसाना, बोलना कि KELAYA REACTS की तरफ से आया तो बहुत अच्छा लगेगा मेरे को, ठीक है। तो एक बार इस Video पर Reaction करते हैं, देखते हैं what is exactly the reason behind it. तो तब तक अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब। अपनी बहुत प्यारी सी KELAYA REACTS family है, पंजाबी एक पूरा परिवार है अपना प्यारा सा, तो एक बार इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो ताकि जितने भी reaction videos आए आप नोटिफाई हो जाए उनसे। और मेरे को INSTAGRAM पे फॉलो ज़रूर करना। और मैं नॉर्मली ऐसे नहीं बोलती कि मेरे को INSTAGRAM पे फॉलो ज़रूर करना, मैं ऐसे बोलती हूँ कि अगर आपने मुझे INSTAGRAM पे फॉलो नहीं किया है तो फॉलो। तो शुरू करें Reaction को, स्टार्ट करते हैं।
जैसा कि आपने थंबनेल में पढ़ा, आज हम sikh या सभी पंजाबियों की समृद्धि और संपन्नता के कारणों की बात करेंगे।
सरदार जी,
मैं मेरी बात करूं तो शायद एक साल से ज़्यादा वक्त से मैं ये Video बनाना चाहता था, लेकिन जाने क्यों हर बार मैं रुक जाता था।
हम्म,
पर कुछ दिनों पहले मुझे श्री हरमिंदर साहब यानी कि golden temple जाने का मौका मिला और तब मुझे लगा कि अब ये Video बनाने का सही वक्त है। असल में वहाँ मुझे कई बातें सीखने को मिली थी जो कि इस Video को पूरा बनाती हैं। और आगे बढ़ने के पहले एक बात क्लियर कर दूं कि मैं यहाँ किसी धर्म या संप्रदाय को बड़ा बताने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ, ना ही किसी को छोटा बताने या अपमान करने की मेरी कोई मंशा है।
यस
मैं सिर्फ उन क्वालिटीज़ की बात कर रहा हूँ जो कि पंजाबियों या सिखों को समृद्ध बनाती है।
एग्जैक्टली,
और अगर आप उन आदतों को, उन खासियतों को अपना लेते हैं तो आपको समृद्ध होने से, आपको संपन्न होने से, आपको पैसे वाला होने से दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती। चलिए अब आपका और वक्त नहीं लूँगा और बात करता हूँ सिखों की समृद्धि के सबसे बड़े कारण या पहली क्वालिटी की।
हम्म,
तो ये है खुद को किसी भी बात के लिए एंटाइटल्ड नहीं समझना। हिंदी में कहें तो ये खुद को किसी भी बात के लिए हकदार नहीं समझते। वो कभी ये नहीं सोचते कि हमें मिलना ही चाहिए या किसी पर्टिकुलर चीज़ पर हमारा अधिकार है। उनको बचपन से ही ये सिखाया जाता है कि अगर तुम्हें सरदार बनना है, अगर तुम्हें सरदार होना है तो तुम्हें दस्तार का मान रखना सीखना होगा, नहीं तो तुम सरदार होने का हक भी नहीं रखते। ये बात बहुत छोटी सी लगती है लेकिन इसका इम्पैक्ट बहुत बड़ा होता है।
इस वजह से उनको बचपन से पता होता है कि हमें जो करना है अपने दम पर करना है। कोई हमारे लिए एक रास्ता बनाकर नहीं देगा, हमें कोई स्पेशल ट्रीटमेंट नहीं मिलेगा, हमें कोई अलग छूट नहीं मिलेगी, हमें कोई प्रिविलेज नहीं मिलेगा। इस वजह से वो किसी पर आश्रित नहीं होते, किसी से कोई उम्मीद नहीं करते, बल्कि वो हमेशा खुद के भरोसे पर मेहनत करने के लिए तैयार रहते हैं। और कुछ मांगना ही होता है तो ईश्वर से मांगते हैं, लेकिन अपनी मेहनत करना नहीं छोड़ते। अब आप ही बताइए कि जो इंसान खुद की काबिलियत पर भरोसा करते हुए अपनी मेहनत करते रहता है तो वो सफल नहीं होगा, वो समृद्ध नहीं होगा तो कौन समृद्ध होगा? और आपको अगर सफल होना है तो आपको ये क्वालिटी अपना लेना चाहिए और आपको खुद को एंटाइटल्ड समझने की जगह अचीवर बनने पर फोकस करना चाहिए। और अगर आप ऐसा कर लेंगे तो आप भी सफल होंगे, ये बात तय है। सिखों या सरदारों की दूसरी क्वालिटी ये होती है कि उनको अहंकार नहीं होता और यही वजह है कि वो काम करते हैं और किसी भी काम को छोटा नहीं मानते। अब आप में से कुछ लोग ये भी कह सकते हैं कि हमने तो घमंडी सरदारों को देखा है या ऐसी ही बातें, तो मैं आपको समझा दूं कि अहंकार और अभिमान में बड़ा अंतर होता है। जब आपको अहंकार होता है तो आपको दुनिया आपसे छोटी और कमतर लगने लगती है, पर खुद पर अभिमान होने से आप खुद का सम्मान करते हैं लेकिन दुनिया का अपमान नहीं करते। और जो ये कहते हैं कि सरदारों या सिखों में घमंड होता है, उन्होंने शायद इन्हें गुरुद्वारे में सेवा करते नहीं देखा।
बहुत सही।
जिस इंसान को बचपन से ये सिखाया जाता है कि गुरु के नाम पर जूते साफ करना भी एक पुण्य का काम है, बड़ा काम है, उसमें घमंड आएगा कहाँ से? तो मैं ये मानता हूँ कि सरदारों में अभिमान होता है और उसमें कोई बुराई नहीं है, लेकिन उनमें अहंकार नहीं होता, उनमें घमंड नहीं होता और इसी वजह से वो दुनिया का कोई भी काम बुरा नहीं समझते। वो हर उस काम को करने के लिए तैयार रहते हैं जो उनका दीन, उनका मजहब उनको इजाज़त देता है और इसलिए कभी भी वो बेरोजगार नहीं होते। और जो इंसान बेरोजगार नहीं होगा, जिस इंसान के अंदर काम करने का पूरा जज्बा होगा, उसे पैसे भी मिलेंगे और जब पैसे मिलेंगे तो वो समृद्ध भी होगा। तो हम इसे भी सरदारों या सिखों की संपन्नता का एक बहुत बड़ा कारण कह सकते हैं। रही बात अभिमान की, तो मैं ये मानता हूँ कि दुनिया के हर इंसान में खुद के लिए अभिमान और सम्मान होना चाहिए, क्योंकि जब तक आप खुद का सम्मान नहीं करेंगे दुनिया आपका सम्मान नहीं करेगी।
यस,
तो इस बात को हमेशा ध्यान रखिए। सिखों की संपन्नता का एक बड़ा कारण ये भी होता है कि वो पैसे कमाते हैं और उसे दान करते हैं और पैसे का सम्मान करते हैं।
बहुत सही बात।
जी हाँ, ये बात कई लोगों को बेकार लग सकती है और जो मैं बार बार कहते रहता हूँ कि पैसे बचाओ पैसे बचाओ, ये तो उस टीचिंग के खिलाफ लगती है, लेकिन असल में ऐसा नहीं है। सिख धर्म में ये नियम है कि आपको अपनी इनकम का दस प्रतिशत दान कर देना चाहिए और पहली नज़र में तो ये लगता है कि इससे एक आम इंसान को नुकसान होगा, लेकिन जब आप ध्यान से देखेंगे तो ये तरीका दान देने वाले को बहुत ज़्यादा फायदा पहुंचाता है। ये तरीका आपको पैसे मैनेज करना सिखा देता है जो दुनिया के अधिकतर लोगों को बिल्कुल नहीं आता। और दुनिया की गरीबी का सबसे बड़ा कारण भी यही है कि लोगों को पैसे मैनेज करना नहीं आता। यहाँ मैं धर्म की बात नहीं कर रहा हूँ, लेकिन मैं बात कर रहा हूँ मनी मैनेजमेंट की। होता यह है कि जब आपको अपनी इनकम पर दस प्रतिशत कहीं दान करना है तो आप अपनी इनकम पर ध्यान देते हैं, आप अपने पैसे पर ध्यान देते हैं और जब आप पैसे पर ध्यान देंगे तो आप अपने पैसे को मैनेज करना भी सीख जाएंगे।
साथ ही इस वजह से आप कभी भी अपनी इनकम का सौ प्रतिशत खर्च नहीं करते और जब आप सौ प्रतिशत खर्च नहीं करेंगे तो आप पर कर्ज होने के चांसेस भी बहुत कम हो जाते हैं। और ये बात मैं बार बार कहता हूँ कि अगर आप पर कर्ज नहीं होगा तो आपके धनवान होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे। साथ ही मुझे जहाँ तक पता है सिख धर्म में ये भी कहा गया है कि अगर आप पर कर्ज हो गया है तो आपको अपने कर्ज को ख़त्म करने के लिए प्लानिंग करना चाहिए और अपने कर्ज को जल्द से जल्द ख़त्म कर देना चाहिए। इसके साथ ही ये दस प्रतिशत का नियम लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा कमाने के लिए मोटिवेट करता है और लोग इसलिए पैसा कमाते भी हैं। देखिए, होता यह है कि धर्म के नाम पर दान करने का एक अलग मज़ा होता है, एक अलग सुख होता है, एक अलग सुकून होता है और शायद यही सुख, सुकून और मज़ा है जिसके चलते लोग अमृतसर स्वर्ण मंदिर में ट्रक भर के चावल, आटा, सब्जियां, दालें छोड़कर चले जाते हैं और उससे लंगर चलता है जो कि वहां आने वाले हर धर्म के लोगों का पेट भरता है। और इस तरह का दान सिर्फ श्री हरिमंदिर साहब जी मंदिर पर नहीं मिलता बल्कि पूरे देश और दुनिया भर के गुरुद्वारों पर मिलता है।
हर गुरुद्वारे पे।
तो मैं अपनी समझ के आधार पर यही कहूँगा कि जब आप धर्म के नाम पर एक फिक्स अमाउंट को दान करते हैं तो आप पैसे मैनेज करने लगते हैं। उस सिचुएशन में आपके लिए अपनी समृद्धि को बढ़ाना और खुद को संपन्न बनाना बहुत आसान हो जाता है और ये सिखों या पंजाबियों की समृद्धि का एक बहुत बड़ा कारण भी होता है। अब आप चाहें तो अपने पैसे कहीं पर दान दीजिए या मत दीजिए, लेकिन पैसे को मैनेज करना जरूर सीख लीजिए। और मुझे यकीन है कि जब आप अपने पैसे मैनेज करेंगे तो आप खुद को धनवान भी बना पाएंगे और अगर आप चाहेंगे तो आप दान भी दे सकेंगे। सरदारों या सिखों की एक क्वालिटी ये भी होती है कि वो अपनी जिम्मेदारियों को समझते हैं और जिम्मेदारियों को उठाते हैं। इस बात का सबसे बड़ा उदाहरण तो मैंने श्री हरिमंदिर साहब जी मंदिर में ही देखा था। वहाँ पर मुझे सिक्योरिटी के नाम पर सिर्फ एक पुलिस वैन दिखी थी और वहीं अकेली जगह थी जहाँ मैंने गन देखी थी। उसके अलावा मंदिर में जो भी सेफ्टी और सिक्योरिटी का काम था वो पूरी तरह से वहाँ के सेवादारों ने संभाल रखा था। और ये सिर्फ एक उदाहरण है, लेकिन अगर आप ध्यान देंगे तो आप खुद समझ जाएंगे कि सरदार सिर्फ एक जगह नहीं, हर जगह अपनी जिम्मेदारियों को समझते हैं और निभाते हैं। इस वजह से उन लोगों को दो फायदे होते हैं। पहला फायदा तो ये होता है कि जब आप अपनी जिम्मेदारियों को समझते हैं, जिम्मेदारियों को उठाते हैं, तो आपके पास क्वालिटी होती है हर सिचुएशन से लड़ने की और खुद को बेहतर बनाने की। साथ ही इसका एक फ़ायदा ये भी होता है कि लोग सरदारों पर भरोसा करते हैं और जब लोग आप पर भरोसा करते हैं तो आपके लिए बिजनेस करना, जॉब करना या उसमें तरक्की पाना बहुत आसान हो जाता है। तो अगर मैं आपसे ये कहूँ कि आपको भी सफलता के लिए, धनवान बनने के लिए अपनी जिम्मेदारियों को समझना होगा और जिम्मेदारियों को उठाना होगा, तो ये गलत नहीं होगा। सरदारों की जो पांचवी खास बात होती है, क्वालिटी होती है, वो ये है कि वो अपनी संस्कृति का बहुत सम्मान करते हैं और नया अपनाने के लिए तैयार रहते हैं, लेकिन पिछली संस्कृति को, पुरानी संस्कृति को छोड़ते नहीं हैं। अब बहुत से लोग ये कह सकते हैं कि हम भी अपनी संस्कृति और सभ्यता का सम्मान करते हैं और यहाँ मैं कोई विरोध करने की हालात में नहीं हूँ, मैं विरोध करूँगा भी नहीं। लेकिन मैं आपको ये ज़रूर कहूँगा कि अगर आप अपनी संस्कृति का सम्मान करते हैं और नया स्वीकार करने के लिए तैयार हैं तो आपकी संस्कृति, आपका कल्चर आपको धनवान बना सकता है, ये बात तय है। ये बात मैं इसलिए कह सकता हूँ क्योंकि हर धर्म में जो कल्चर होता है, जो सिस्टम होता है, वो पूरी तरह से टेस्टेड होता है। वो इस तरह से बना होता है कि लोगों को, कम्युनिटी को और पूरी दुनिया को एक बेहतर जगह बनाए। मेरा व्यक्तिगत ओपिनियन यही है कि जो सिख या सरदार होते हैं वो पिछले चार सौ सालों से अपने कल्चर को पूरी जिम्मेदारी से निभा रहे हैं उसका सम्मान कर रहे हैं और उनकी समृद्धि का एक बहुत बड़ा कारण ये भी है। आप देख लीजिए, कोई भी सरदार आपको पांच कक्कों के बिना नहीं दिखेगा जिसमें कंघा, केश, कृपाण, कड़ा और कच्छा शामिल है। हर सिख को बचपन से ये सिखाया जाता है कि आपको गुरुद्वारे में सेवा करनी है। हर सिख को सिखाया जाता है कि सिर्फ ईश्वर के सामने हाथ फैलाना है और बाकी खुद कमाना है, और ये बात उन्हें बेहतर बनाती है। इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप किस धर्म को मानते हैं, या हो सकता है आप किसी धर्म को ना मानते हों तो भी आपका कल्चर तो होगा ही। आपके धर्म, आपके कल्चर में बहुत सारी ऐसी बातें भी होंगी जो आपको संपन्न बनाने में मदद कर सकती हैं। तो मैं आपसे यही कहूँगा कि आप अपने धर्म, अपनी संस्कृति, अपने कल्चर को सीखिए, उसकी रूट्स को समझिए, उसकी सच्चाई को समझिए और उसका सम्मान करिए और पुराने और नए के बीच में एक तालमेल बनाकर चलिए। मैं आपको वादा करता हूं कि अगर आप ऐसा कर लेते हैं तो आप खुद को संपन्न बना सकते हैं, खुश बना सकते हैं और आप खुद को धनवान बनाने में कामयाब हो जाएंगे। सरदारों की जो छठी क्वालिटी होती है वो है नया करने से डरना नहीं है। वो रिस्क लेते हैं और ज़रूरत होती है तो शून्य से शुरुआत करने के लिए तैयार रहते हैं। अब रिस्क लेने की बात करें तो मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि सरदार या सिख आर्मी में जाने का रिस्क लेते हैं, ये उनके लिए रिस्क नहीं है। देश के लिए मर मिटने को तैयार रहना तो उनके लिए ईश्वर की सेवा होती है, ये तो उनके लिए जीने का तरीका होता है। तो इसे मैं वो रिस्क नहीं कहूँगा जो सरदार लेते हैं। पर बात करें रिस्क की तो सबसे पहली बात तो ये कि वो अपना घर बार छोड़कर दुनिया के दूसरे हिस्से में जाने के लिए भी तैयार रहते हैं और वहाँ जाकर एक नई ज़िंदगी शुरू करने को तैयार रहते हैं। लगभग सभी सरदारों के पास में punjab में काफ़ी ज़मीन हो सकती है, लेकिन फिर भी वो लोग दूसरी जगहों पर जाते हैं, एक नया बिजनेस शुरू करते हैं और वहाँ पर अपने कंफर्ट को छोड़ करके जीरो से शुरुआत करने के लिए तैयार रहते हैं। शायद यही वजह है कि सरदारों की कुल आबादी ढाई करोड़ से भी कम है, लेकिन वो दुनिया भर में फैले हुए हैं और चालीस से ज़्यादा देशों में तो इतनी तादाद में है कि वहाँ की आबादी में उनका प्रतिशत भी काफ़ी अच्छा है और कई देशों में उनकी इनकम भी बहुत अच्छी है।
हम्म हाँ। बहुत बहुत ज़्यादा
साथ ही वो कभी भी नए काम के लिए ना नहीं करते और इसमें रिस्क होता है, लेकिन वो रिस्क लेते हैं और इसका फ़ायदा उठाते हैं। और इस बात से तो आप भी सहमत होंगे कि जब आप रिस्क लेते हैं तो आपको रिवॉर्ड भी मिलेगा। तो अगर आप भी सिखों या सरदारों की तरह सफल होना चाहते हैं तो आपको इन छह बातों को जरूर अपनाना चाहिए। Video खत्म करते हुए मैं फिर से वही बात कहूँगा कि ना ही मैं किसी धर्म को छोटा बता रहा हूँ, ना ही किसी धर्म या संप्रदाय को बड़ा। मैं सिर्फ बात कर रहा हूँ उन अच्छी बातों की, उन अच्छी क्वालिटीज़ की जो हम सभी को सीखना चाहिए ताकि हम खुद को सफल बना सकें। और मैंने पूरी कोशिश करी है कि मैं जाने या अनजाने किसी भी तरह से किसी के विश्वास का, किसी की भावनाओं का अपमान ना करूं। पर अगर मेरी वजह से किसी को भी किसी तरह का बुरा लगा है तो उसके लिए मैं व्यक्तिगत रूप से हाथ जोड़कर माफ़ी चाहूँगा। उम्मीद करता हूँ आपको Video अच्छा लगा है।
बहुत अच्छा लगा।
अच्छा लगा तो इसे शेयर जरूर।
जी बिल्कुल शेयर करेंगे, मैंने तो कर दिया इतने बड़े सारे प्लेटफॉर्म पर शेयर। अब आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है इस Video को बहुत आगे तक स्प्रेड करने की। I would like to say one thing जो कि मुझे बहुत ज़्यादा हिट करी इस Video के अंदर, वो ये थी कि उनकी कम्युनिटी में बोलते हैं और सभी कम्युनिटीज़ में यही होता है कि आप भगवान के अलावा किसी और के सामने हाथ मत फैलाओ। पर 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 बहुत सारे लोग इस चीज़ को भूल जाते हैं और बड़े बड़े अमाउंट में कर्जा ले लेते हैं। तो ये चीज़ सही नहीं है, क्योंकि कर्जा लेने के बाद यार ज़िंदगी सुख में तो कभी बीतती नहीं है, ये तो फैक्ट है, हम सब जानते ही हैं। फिर एक स्ट्रेस क्रिएट होता है माइंड के अंदर, पूरे दिमाग में वही चलता रहता है हर समय कि यार अब कर्जा उतारना है, इसके इतने पैसे देने हैं, उसके उतने पैसे देने हैं। फिर वो जिंदगी का जो एक वो खुशी होती है ना जिंदगी की, वो आनंदमयी नहीं रहती जिंदगी। और भी बहुत सारी इतनी सारी इन्होंने ऐसी चीजें बताई जिन्हें अगर अपन रोजमर्रा की जिंदगी में अपना लेना तो Successful होने से कोई अपने को रोक ही नहीं सकता दुनिया में। जैसे कि अपनी जो दसवंद होता है, दसवंद मतलब कि अपनी इनकम का दसवां हिस्सा डोनेट करना, उससे अपने को मनी मैनेजमेंट आ जाएगा। हमेशा अपने आप पर थोड़ा प्राउड करना, क्योंकि वो बहुत ज़रूरी होता है। अब मैं यहाँ पे बैठी हूँ, अगर मैं खुद की रिस्पेक्ट नहीं करूंगी तो कोई और मेरी रिस्पेक्ट क्यों करेगा? जब मैं खुद के बारे में ये नहीं बोलूंगी कि I am Kelaya reacts, I am Nidhi Sharma, I perform very well in videos, I have proud on myself, मतलब मुझे गर्व है खुद पे कि मैं ये जो काम कर रही हूँ ये सब मैं खुद कर रही हूँ, खुद की मेहनत से कर रही हूँ। अगर मैं खुद ही ढीली पड़ जाऊंगी इस काम में, खुद ही सोचने लगूंगी कि मैं क्या कर रही हूँ यार, ये सही तो कर रही हूँ, गलत कर रही हूँ, क्या कर रही हूँ, तो फिर दूसरे लोग मुझे पसंद करेंगे कैसे? ठीक है, तो ये सारी जो क्वालिटीज बताई ना, जीरो से स्टार्ट करना, ये आज मुझे Video इतना अच्छा लगा है कि मैं क्या बताऊं। तो मस्ट शेयर this Video. और जिन जिन लोगों को थोड़ा सा याद नहीं रहता ना, प्लीज नोट डाउन कर लो इन चीजों को, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि हमने अभी ये Video के अंदर सुना पर हम भूल जाएंगे, हम नोट नहीं करेंगे तो हम भूल जाएंगे और फिर वापस से वही सब साइकिल चलेगी, कंसिस्टेंसी नहीं रहेगी, जीरो से स्टार्ट करने की, रिस्क लेने की अपने अंदर जज्बा नहीं आएगा, वो सब होता है ना। तो आप एक बार प्लीज नोट डाउन कर लीजिए जो जो भी आप आज आपने इस Video के थ्रू सीखा है। अगर अभी भी भूल गए हैं सारे जो छह लेसन्स थे तो उनको वापस से आप Video में पीछे जा करके और फिर नोट कर लीजिए, ठीक है। लाइक जरूर करिएगा Video को, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो अगर रोज reaction videos देखने हैं, पंजाबी वीडियोस देखने हैं, एंटरटेनमेंट वाले प्यारे प्यारे वीडियोस देखना है, मुझे देखना है, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन दबाना है। दूसरे चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने दे रखा है, तो यहाँ से वहां जा करके एक बार उन वीडियोस पे जरूर से प्यार बरसाना। बहुत फनी वीडियोस हैं, मजे आएंगे देख करके, ये गारंटी है, तुम्हारी बहन की गारंटी है। और INSTAGRAM पे फॉलो जरूर कर लेना। Bye bye, this is Kelaya Reacts, सत श्री अकाल। बोले सोने हाल, सत श्री अकाल।